नमस्कार दोस्तों, Puja Shakti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी दोस्तों। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है घर की एक रोटी किस प्रकार से आपकी सभी समस्याओं का निदान कर सकती है, क्योंकि अनाज जो होता है बहुत महत्वपूर्ण होता है मनुष्यों के लिए भी, दान में भी। आप देखेंगे हम सदैव अनाज के दान या पानी के दान को जो है बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि मनुष्य जो है एक तरीके से माने तो उसका जीवन जो है भोजन के लिए ही चलता है। वो कमाता भी इसीलिए है कि अपने परिवार को पाल सके या फिर खुद जो है भोजन की व्यवस्था कर सके। तो आज हम जो बताएंगे आपको, केवल एक रोटी से ही आप सावन के पूरे महीने में किस प्रकार से पितरों के जो पीड़ा है या पितृदोष है उससे छुटकारा पा सकते हैं। साथ ही साथ ये जो उपाय है खुशहाली के लिए भी बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है। तो आपको करना क्या है, सावन के पूरे महीने आपको एक रोटी पितरों के नाम से गाय को खिलानी है। आप ये जो कार्य है दिन के समय में कभी भी कर सकते हैं। अगर आप पूरे महीने नहीं कर सकते हैं तो सावन के बुधवार और शनिवार के दिन तो ये कार्य आपको ज़रूर ही करना है। अब आपको आज ऐसा एक प्राचीन उपाय भी बताते हैं, रोटी के द्वारा किस प्रकार से आप जो है महालक्ष्मी की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। ये कार्य जो है आपको इसी सा, सावन के जो रविवार है उससे शुरू करके लगातार सात रविवार तक ये कार्य करना है। और ये कार्य जो है आप बिना रुकावट के करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। सात रविवार आपको ये कार्य करना है और आपको पांच रोटियां बनानी हैं। किसी भी समय बना सकते हैं, सुबह, दोपहर, शाम, जब आपको समय मिले। और पांच अलग-अलग गायों को आपको ये जो रोटी है खिलानी है। परंतु इसका आटा जो रहेगा वो किस प्रकार से आपको बनाना है, आटे के लिए आपको आटा लेना है, चीनी लेनी है और दूध उसके ऊपर हल्का सा डालकर और उसके बाद इसे गूंथ लें। उसके बाद आप जो है अच्छी बड़ी-बड़ी रोटियां बना लें और उसके बाद इसे अच्छी तरीके से पकाकर उसके बाद आपको ये जो पांच रोटियां हैं पांच अलग-अलग गायों को खिलानी है और सात रविवार लगातार आपको ये कार्य करना है, जिससे कि क्या होगा, कर्ज से मुक्ति होगी, गरीबी से मुक्ति मिलेगी, आने वाली जो समय है आपका धनदायक होगा, लाभदायक होगा। और क्योंकि गायों में सुरभि लक्ष्मी का वास होता है, जिसके लिए हम ये कार्य करते हैं, और सुरभि लक्ष्मी अगर हमारी प्रसन्न हो जाती हैं तो हमारे ऊपर से गरीबी का जो है सदैव सदैव के लिए, मतलब हमारी गरीबी से रक्षा होती है और धन का आगमन हमारे घर में शुरू हो जाता है। अब यहाँ पर बताते हैं कि अगर ऑफिस में कोई समस्या चल रही हो आपकी, या ऐसा लगता है कि जो अधिकारी वर्ग है वो आपसे खुश नहीं है, सदैव आपकी कान के पीछे जो है बातें करते हैं या कुछ ना कुछ परेशानी सदैव बनी रहती है, तो ऐसी समस्याओं के निदान के लिए आपको क्या करना है, या अगर आप प्रमोशन भी चाहते हैं और व्यापार में भी प्रमोशन चाहते हैं तो उसके लिए आप क्या करेंगे, पीपल को जल आपको सदैव देना है, जिससे कि आपको जो है ग्रहों से शांति मिले। इसके अलावा कौवे को मीठी रोटी बनाकर आपको जो है खिलानी है। रोटी कोई भी बनाकर दे सकता है आपको, अपने हाथ से आप खिला दीजिए।
और कौए जहाँ पर आपको अधिकतर दिखाई देते हैं वहाँ पर आप ये रोटी डाल दीजिए। तो जिससे क्या होगा, आपके जो है राहु से आपको छुटकारा मिलेगा, शनि से आपको छुटकारा मिलेगा और ऑफिस में जो हो रही जितनी भी परेशानियाँ हैं वो आपके लिए आप मतलब उनसे मुक्त हो जाएंगे। और कहीं ना कहीं ऑफिस में भी आपकी जो है काम की तारीफ होने लगेगी, प्रमोशन होने लगेगा, व्यापार में जो है आपके मार्ग खुलने लगेंगे। अब क्योंकि रोटी की बात चल रही है तो यहाँ पे मांगलिक दोष के लिए भी बहुत सारे सवाल आए थे। तो मांगलिक दोष की समस्या भी आप जो है रोटी के द्वारा समाप्त कर सकते हैं या उसकी पीड़ा जो है उससे मुक्ति पा सकते हैं। कैसे? इसके लिए आपको क्या करना है, तंदूर की रोटी जो है आपको कुत्तों को खिलानी है। कुत्ते अगर दो रंग के मिल जाते हैं, जो चितकबरे कुत्ते होते हैं तो बहुत ही अच्छा है, अगर नहीं मिलते हैं तो आप जो है कुत्तों को जो भी आपको मिल जाए, लाल, काला या सफ़ेद कुत्ता, तो उसे खिला दीजिए। परंतु जो घर के कुत्ते होंगे उन्हें नहीं खिलाना है, बाहर के कुत्ते जो आपको गली में मिलेंगे उन्हें ही आपको जो है रोटी खिलानी है, जिससे कि आपके मांगलिक दोष से आपको छुटकारा मिले। अब यहाँ पर आपको बताएंगे कि सुख संबंध सम, समृद्धि के लिए आपको क्या करना है, क्योंकि समृद्धि हर कोई चाहता है, घर में धन के मार्ग हर कोई खोलना चाहता है, साथ ही साथ लोग चाहते हैं कि सदैव धन का आगमन बना रहे, फ्लो बना रहे धन का। तो इसके लिए आपको सदैव क्या करना चाहिए, आप जब भी रोटी खाने बैठे, जैसे आप दो रोटी खाते हैं तो सदैव तीन रोटी साथ में लेकर बैठे, तीन रोटी खाते हैं तो चार रोटी साथ में लेकर बैठे। और जब आप मतलब थाली लगा लें और आप बैठें तो उसमें से सबसे पहले हाथ जोड़कर एक रोटी जो है आप अलग निकाल दें। और जब भी आपको समय मिले पूरे दिन में कभी भी आप जो है गाय माता को एक रोटी जो आपने अपने खाने के हिस्से में से निकाली थी, आप वो रोटी जो है गाय माता को खिला दीजिए। आप देखिए किस प्रकार से आपको सुख समृद्धि मिलने लगेगी, आपके नौ ग्रह जो हैं आपको संपन्नता देने लगेंगे। कोई भी दोष हो कुंडली में, कितना भी नीच कोई ग्रह बैठा हो, कितना भी पाप ग्रह हो, कितना भी कष्टकारी ग्रह चल रहा हो, कोई भी समस्या चल रही हो, उससे आपको ये निदान मिलेगा, क्योंकि आप अपने हिस्से की रोटी जो है गौ माता को दे रहे हैं। अन्न का दान महादान होता है और गौ माता साक्षात भगवान का स्वरूप मानी जाती हैं। पितृ भी शांत होते हैं आपके और शनि राहु केतु से भी आपको जो है छुटकारा मिलता है। इतना सा उपाय अगर आप ये कर लेते हैं तो, क्योंकि ये बहुत छोटा सा उपाय है, बहुत आसान भी उपाय है और दिन में कभी भी आप ये कर लेंगे और ख़ास तौर पर सावन के महीने में करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा आपको जो है समस्याओं से छुटकारा तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही साथ आपका जो है वर्चस्व भी बढ़ने लगेगा। अब बात करेंगे कि महिलाएं जब भी रोटी बनाती हैं, जो भी कोई, अगर पुरुष रोटी बनाते हैं या महिलाएं रोटी बनाती हैं, स्टूडेंट जो अलग रहते हैं घर से वो भी रोटी बनाते हैं, तो सदैव एक कार्य करें, जब भी तवा गर्म हो तो थोड़े से दूध के छींटे जो हैं उस तवे पर पहले छिड़क दें, उसके बाद ही जो भी रोटी आपको बनानी है आप बनाएं। इस बात का ध्यान रखें तवा जो हो धुला हुआ होना चाहिए, पहले से गंदा तवा ना हो। धुले हुए तवे को जब आप गर्म करेंगे रोटी सेकने के लिए तो सबसे पहले दूध की कुछ छींटे जो है उस पर लगा दीजिए, उसके बाद आप रोटी सेकना शुरू कीजिए। ऐसा माना जाता है इससे जो है धन की समस्या समाप्त होती है और धन के मार्ग खुलते हैं। तो ये भी बहुत छोटा सा उपाय है।
क्योंकि रोटी की आज बात हो रही है, पूरा टॉपिक ही रोटी पर है, तो आज आपको शनि पीड़ा से भी मुक्ति के लिए एक छोटा सा उपाय बता देते हैं। ये जो उपाय है शनि राहु दोनों के लिए काम करता है, क्योंकि शनि महादशा या राहु महादशा जब चलती है तो बहुत ज़्यादा या तो आपको नीचा समय दिखा देती है या फिर बहुत ज़्यादा ऊंचाइयाँ दिखा देती है। तो शनि की महापीड़ा होती है या राहु की महापीड़ा होती है, उस समय पर व्यक्ति की बुद्धि भी काम करनी बंद हो जाती है, विरोधी भी बढ़ने लगते हैं, कामकाज भी रुक जाता है, धन अचानक से बंद हो जाता है, सभी प्रकार का जो परेशानी है एक साथ ही व्यक्ति को देखने को मिलती हैं। तो क्या करना है, आपको एक रोटी बनानी है, उसके ऊपर नमक थोड़ा सा, आप पहले सरसों का तेल लगा लीजिए हल्का सा, और उसके बाद जो है उस पर नमक छिड़क लीजिए। ये रोटी अगर आप कौवों को रोज़ खिला देते हैं, रोज़ नहीं खिला पाते हैं तो केवल जो है शनिवार को ज़रूर खिलाएं, इस बात का ध्यान रखिए। यानी हफ्ते में अगर एक बार शनिवार को ही कार्य कर लेते हैं तो आपको कभी भी जो ग्रहों का दुष्प्रभाव है देखने को नहीं मिलेगा। शनि की साढ़े साती या ढैया चल रही है, महादशा चल रही है, राहु की महादशा चल रही है, केतु परेशान कर रहा है, या आपको किसी भी प्रकार का अगर कष्ट हो रहा है, अचानक धन समाप्त हो गया है, कर्ज बहुत बढ़ गया है, विरोधी बहुत बढ़ गए हैं, कोर्ट कचहरी के मामले लग गए हैं, तो आप ये उपाय करके देखें, आपको बहुत ही जल्दी राहत जो है प्राप्त होगी। वहीं कमज़ोर राहु होने पर गरीबी देने लगता है और बहुत ज़्यादा पीड़ा देने लगता है, दुर्घटनाएं भी बार बार होने लगती हैं। ऐसे में आपको क्या करना है, मीठी रोटी अगर कौवा को बुधवार को खिला देते हैं या शनिवार को खिला देते हैं तो भी आपको जो है बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। शुक्र ग्रह आपका जो है आपका साथ देने लगेगा, बुद्धि जो आपकी खो रहे थे या बुद्धि विवेक खत्म हो रहा था, अपनी ही बुद्धि से कुछ ऐसे कार्य कर रहे थे जिससे कि आपके विरोधी बढ़ रहे थे, तो वो जो कार्य है वो समाप्त होगा और आपको बहुत ज़्यादा जो है राहत मिलने लगेगी। यहाँ पर क्योंकि हम कई बार बहुत ज़्यादा रोटी बना लेते हैं और उसके बाद क्या करते हैं, दूसरे दिन वो डस्टबिन में फेंक देते हैं, तो ऐसा ना करें, आप वो रोटी के छोटे-छोटे टुकड़े बना लें, चींटियों को डाल दें, आप किसी जानवर को खिला दें, और जो है रोटी इतनी ज़्यादा मात्रा में ना बनाएं जो कि फेंकने को मिले, क्योंकि अन्न जब आप फेंकते हैं बिन में या बाहर कहीं ऐसे ही फेंक देते हैं तो उस, उसका नुकसान जो है आपके घर पर पड़ता है, दरिद्रता होने लगती है तथा आपकी बुद्धि का विनाश होने लगता है। पैसों के नुकसान हो या ना हो, परंतु आपको रोज़ जो है कौवों को रोटी ज़रूर खिलानी चाहिए। अगर आपकी छत है तो छत पर कौवों के नाम की रोटी डाल दीजिए, जहाँ पर कौवे बहुत ज़्यादा रहते हैं वहाँ पर हफ्ते में एक दिन बना लीजिए, बुधवार या शनिवार जो भी लगता है आपको, उस दिन जाकर कौवों को ज़रूर रोटी खिलाइए, ताकि आपके जीवन में कभी भी आपको पैसे का नुकसान देखने को ना मिले। और अगर पैसों के नुकसान से रिलेटेड कोई ग्रह आपको परेशान भी कर रहा हो तो दूसरे धन के मार्ग खुल जाएं, जिससे कि अगर वो ग्रह नुकसान दे भी रहा है परंतु अगर दूसरे मार्ग खुल जाएंगे तो वो नुकसान आपको इतनी ज़्यादा पीड़ा नहीं देगा। वहीं अगर शत्रु बहुत परेशान करते हैं तो सदैव हमको कुत्तों को रोटी खिलानी चाहिए, जिससे कि हमारे शत्रु शांत हो जाए, उनकी बुद्धि जो ख़राब हो रही है वो ख़राब ना हो और वो जो है हमें परेशान करना बंद कर दें। अगर आपको बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाती है तो सिर्फ़ और सिर्फ आप गाय को रोटी भी देकर जो है अपने सभी प्रकार की परेशानियों से छुटकारा प्राप्त कर सकते हैं। ये एक जो रोटी है, क्योंकि अनाज है ऐसा माना जाता है, अगर अनाज हम किसी को अपने दिल से खिलाते हैं, जैसे हमारे घर मेहमान आते हैं उन्हें हम भोजन कराते हैं, या फिर हम अगर हमारे घर मेहमान इतने नहीं आ पाते हैं तो अगर हम किसी भी जानवर को अनाज का दान करते हैं, आप जो है मिट्ठुओं को खिला सकते हैं, आप चींटियों को दे सकते हैं, आप कौवों को दे सकते हैं, गाय माता को दे सकते हैं। और अगर आप बैल जो होता है उसे रोटी खिलाते हैं तो यमराज का वाहन होता है बैल, तो वो भी आपको जो है दुर्घटना का भय भय नहीं सताता है। बार बार दुर्घटनाएं होती हैं तो वो भी समाप्त हो जाती हैं और आपके जीवन में जो कष्ट का समय होता है वो भी बहुत आसानी से निकल जाता है। क्योंकि ग्रह जो होते हैं दुष्प्रभाव तो देते ही हैं, परंतु अगर हम कोई ऐसे कर्म कर लेते हैं या हम अगर ऐसा कोई उपाय कर लेते हैं तो जो पीड़ा होती है थोड़ी कम हो जाती है। पीड़ा तो हमें सहनी ही पड़ती है क्योंकि हमारे कर्मों के फल होते हैं, परंतु वो पीड़ा जो है थोड़ी सी समाप्त होकर हमारे कोई दूसरे मार्ग खुल जाते हैं, जिससे कि हमें जो है धन प्राप्त होने लगता है। क्योंकि धन रहेगा तभी जो है आप सभी समस्याओं से छुटकारा प्राप्त कर सकते हैं। तो भाइयों और बहनों, मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज आप रोटी के माध्यम से किस प्रकार से अपने दुर्भाग्य को भी भाग्य में बदल सकते हैं, ज़रूर आप ये कार्य करेंगे और अपने जीवन में जो है खुशहाली प्राप्त करेंगे। तो इसी आशा के साथ कि हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।